Hey everyone, welcome back. ये wangxian fanfiction है pinkish love, ये उसका पार्ट थर्टीन है। प्रीवियस पार्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ पर चेक कर सकते हो। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। विंग दरवाज़ा खोलता है और दरवाज़े पर शाओ शिनचैन होता है। शाओ शिनचैन विंग से बोलता है, क्या आने के इरादे नहीं हैं तुम दोनों के? कितनी देर हो गई है, सब लोग तुम दोनों का इंतज़ार कर रहे हैं। विंग शाओ शिनचैन की तरफ क्यूटली देखते हुए बोलता है, ओ गगा प्लीज़, और बहुत ज़्यादा क्यूटली पॉट बनाता है। इसे देखकर शाओ शिनचैन का मन करता है कि वह विंग के गालों को पिंच करे। शाओ शिनचैन अपने हाथ को आगे बढ़ाता भी है जिससे कि वह विंग के गालों को पिंच कर सके, लेकिन खुद ही अपने हाथ को पीछे कर लेता है क्योंकि उसे याद आ जाता है कि यहाँ पर वांगची भी है। ये देखकर विंग हंसने लगता है। वह पहले वांगची को देखता है और उसके बाद शिनचैन को। विंग बोलता है, डोंट वरी गगा, वांगची बेशक आपको कैट की तरह एक्सप्रेशनलेस फेस दिखाता है, लेकिन ट्रस्ट मी वो बहुत ज़्यादा प्यारा है और आपको कुछ नहीं करने का। लेकिन तभी वांगची विंग के बराबर में आकर खड़ा हो जाता है। वांगची अपने हाथ को विंग की कमर पर रख लेता है, लेकिन वह विंग को अजीब तरीके से देख रहा था कि अब कैट। शाओ शिनचैन बोलता है, अच्छा नहीं नहीं, मुझे इतना ट्रस्ट नहीं करना, पता चले कि मैंने तुम्हारे गाल पिंच करे और तुम्हारी इस कैट ने मेरे गाल पर पंजा ही मार दिया। वांगची विंग को और भी अपने नज़दीक खींच लेता है। उसके बाद हल्का सा उसके गाल पर टैप करता है, फिर स्लाइटली पिंच करता है और फिर एक स्लाइटली किस करता है। शाओ शिनचैन बोलता है, थोड़ी तो शर्म कर लो। विंग बोलता है, आपसे ही तो सीखा है गगा। शाओ शिनचैन विंग के फोरहेड पर अपनी इंडेक्स फिंगर रखते हुए बोलता है, मुझे कुछ अच्छी चीज़ें भी आती हैं, वो तो सीखो मत। और ये कहकर वह जाते हुए बोलता है, चलो अब आ जाओ, सब लोग इंतज़ार कर रहे हैं। शाओ शिनचैन के जाने के बाद विंग वांगजी से बोलता है, चलो अब हम भी चलते हैं। लेकिन वह वांगजी के पीछे आकर अपने हाथों को उसकी नेक के अराउंड रैप कर लेता है और अपने पैरों को उसकी कमर के अराउंड रैप कर लेता है। विंग बोलता है, ऐसे चलेंगे। वांगशी बोलता है, क्या समझ रखा है तुमने मुझे? विंग बोलता है, हॉर्स। वांगशी बोलता है, क्या? और विंग हंसने लगता है। वांगजी सोचता है, ये लड़का मुझे क्या क्या बनाएगा, पहले मच्छर, फिर कॉकरोच, फिर डॉग, फिर कैट और अब हॉर्स। वांगजी विंग को उतार देता है। विंग बोलता है, क्या हुआ?
लेकिन वांग जी विंग को ब्राइडल स्टाइल में कैरी कर लेता है। कैरी करने के बाद वांग जी सोचता है, आखिर विंग इतना हल्का क्यों है? विंग चिल्लाता है, हे, मुझे नीचे उतारो। लेकिन वांग जी उसकी नहीं सुनता। विंग बोलता है, मैं कोई लड़की नहीं हूँ। लेकिन वांग जी सिर्फ उसे देखता है। विंग बोलता है, मैं कोई बेबी नहीं हूँ, उतारो मुझे। वांगशी बोलता है, तुम भी तो मुझे कुछ ना कुछ बना देते हो। विंग पार्क बनाता है और वांगशी कुछ भी नहीं बोलता और उसे ऐसे ही कैरी करके ले जाने लगता है। विंग बोलता है, वांगजी वहाँ पर सब होंगे। नो, ऐसे मत ले जाओ प्लीज़, मैं कोई छोटा सा बेबी नहीं हूँ प्लीज़। लेकिन वांगजी उसकी नहीं सुनता और उसे ऐसे ही ले जाता है। विंग अपने फेस को वांगजी की चेस्ट में छुपाने का ट्राई करता है। उसे काफ़ी ज़्यादा शर्म आ रही थी और वह ये सोच रहा था कि आखिर मैं अपने मुंह पर काबू क्यों नहीं कर सकता। वांगजी विंग को ऐसे ही ले जाता है। शू यांग और शाओ शिनचैन दोनों ही विंग को ऐसे देखकर हंसने लगते हैं और साथ में यानली भी विंग को ऐसे देखकर हंसने लगती है। यानली विंग को देखकर बोलती है, ओ my baby brother, so cute. Wangji Wing को उतार देता है, लेकिन विंग एक एंग्री बनी की तरह पार्ट बनाता है। वांगजी उसके गालों को स्लाइटली पिंच करता है और उसके गालों पर पिंच करते हुए बोलता है, चलो कहीं घूमने चलते हैं। विंग वांगजी की तरफ देखता है, बेरोज़गार हो गए हो क्या, काम धंधा नहीं रहा। वांगजी विंग की तरफ अजीब लुक के साथ देखता है। विंग बोलता है, वर्क नहीं है क्या तुम्हारे पास? वांगजी बोलता है, बिजनेसमैन हूँ, मुझे अपने वर्क को हैंडल करना आता है। विंग बस पार्क बनाता है और वांगजी विंग का हाथ पकड़कर ले जाता है। विंग बोलता है, मुझे कहीं नहीं जाना, अगर तुम्हारे पास टाइम है ही तो फिर क्यों ना हम यहाँ पर गार्डन में ही घूम लें, थोड़ा माइंड को रिलैक्स करें नेचर के बीच। वांगजी हाँ करता है और दोनों वहीं पर घूमने लगते हैं। शाओशिन चैन शू यांग और यानली की तरफ देखते हुए बोलता है, इन्हें कमरे से लाए तो ये दोनों बाहर चले गए, तो फिर हम इन्हें क्यों लाए थे बुलाकर? वांगजी विंग से पूछता है, वैसे तुमने अपने सिनेस्थीसिया के बारे में क्यों नहीं बता रखा किसी को? विंग बोलता है, क्योंकि मैं ये नहीं चाहता कि कोई ये समझे कि मुझे कोई इलनेस है या फिर मैं फेक हूँ या फिर मैं कोई विचक्राफ्ट करता हूँ। वांगजी बस विंग को ही देख रहा था। विंग बोलता है, एक बार बताने की कोशिश करी थी स्कूल में, वो भी किसी रीज़न से। उसके बाद पहले सब मुझे वियर्ड एक्सप्रेशन के साथ देख रहे थे, फिर अचानक पता नहीं कैसे ये अफवाह फैल गई कि मैं विचक्राफ्ट करता हूँ और वह भी ईवल स्पेल के साथ। और वैसे भी अब मेरा मन नहीं करता, क्योंकि इतना आप एक सिंपल वे में बता नहीं सकते जितना आपको पूरा खोलकर समझाना पड़ता है।
तो मैं अपना इंटरेस्ट वैसे ही खो देता हूँ, क्या ही बताऊँ फिर। विंग वांगजी की तरफ देखता है, एग्जाम्पल दिखाऊँ तुम्हें? और वांगजी बस विंग के चेहरे को ही देख रहा था। विंग किसी को कॉल करता है और उधर से उसका फ्रेंड कॉल को पिक करता है। विंग बोलता है, हेलो निहोसेंग, कैसे हो? उधर से निहोसेंग की आवाज़ आती है, आ गई याद, जिंदा हो तुम? विंग बोलता है, अब पता चल गया ना मैं जिंदा हूँ तभी कॉल कर रहा हूँ, अदरवाइज़ मैं सीधा तुम्हारी बॉडी को पोजेस्ड नहीं कर लेता। निहोसेंग बोलता है, हुर, चलो बोलो क्या काम है? विंग बोलता है, निहोसेंग अगर तुम्हारे पास कोई पर्सन आए और वो तुम्हें बताए कि उसे सिनेस्थीसिया है तो फिर तुम क्या रिएक्ट करोगे? निहोसेंग बोलता है, मैं क्या ही रिएक्ट करूँगा, अगर उसे है तो है, बेचारा पुअर मैन। अगर किसी को कोई इलनेस हो तो ज़रूरी थोड़ी नहीं कि हम उसका मजाक बनाएं। विंग अपने सर में हाथ मारता है, निहोसेंग तुमने क्या समझा? निहोसेंग बोलता है, तो फिर तुमने क्या बताया? ये वो नहीं है जो मैंने बोला। विंग हंसने लगता है और बोलता है, निहोसेंग तुमने मेरे अरमानों की हत्या कर दी, चकनाचूर कर दिया। निहोसेंग बोलता है, क्या? विंग बोलता है, कुछ नहीं, मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ, ओके बाय। ये कहकर वह कॉल को कट कर देता है। विंग वांगजी से बोलता है, देखा, इसलिए मन नहीं करता क्योंकि लोग पहले खुद ही निष्कर्ष पर आ जाते हैं। अब यह तो पूरा समझाओ, हो सकता है कि सामने वाला पूरा ना समझे तब। वांगजी विंग की तरफ हाँ करता है। इसके बाद दोनों पेड़ के नीचे बैठे होते हैं। विंग की बैक वांगजी के सीने से हिट हो रही थी। उसने अपना सर वांगजी के शोल्डर पर रख रखा था। वांगजी का एक हाथ विंग की बेली पर और दूसरा हाथ विंग के बालों में था। विंग बोलता है, वांगजी अगर तुम ऐसे ही करते रहे तो मुझे नींद आ जाएगी। वांगजी बोलता है, सो जाओ। विंग बोलता है, तुम्हारे ऊपर ही सो जाऊंगा। वांगजी बोलता है, ओके। और यह बोलकर वांगजी अपनी मैकबुक में अपने वर्क को मॉनिटर करने लगता है। कुछ देर वे ऐसे ही रहते हैं और वांगजी अपना वर्क करता रहता है। तभी वांगजी को सडनली याद आता है, विंग तुमने अभी तक नहीं बताया। विंग बोलता है, क्या? यही कि तुम किस चीज़ की दवाइयाँ खा रहे थे। विंग बोलता है, छोड़ो ना, मैं अब ठीक हूँ। वांगजी बोलता है, अब हो, बट हुआ क्या था?
फींग बोलता है, ओके मैं तुम्हें बताता हूँ, लेकिन प्लीज़ प्रॉमिस कि तुम मुझे नहीं सुनाओगे और ना ही थोड़ा सा भी डांटोगे। वांगशी बोलता है, ओके लेकिन बताओ तो। फींग बोलता है, तुम्हें याद है ना चार दिन पहले तुम बिज़नेस के लिए बाहर गए थे, तो इस दौरान मैंने तुमसे फ़ोन पर बिल्कुल बात नहीं करी थी कि मेरा फ़ोन ख़राब हो गया है और मैं नहीं कर सकता, सिर्फ मैसेज करे थे और वो भी कुछ ही। वांगची हाँ बोलता है। विंग बोलता है, ऐसा इसलिए क्योंकि, ये बोलते ही विंग रुक जाता है। वांगची विंग की तरफ देखता है। उसके बाद विंग कंटिन्यू करता है, एक्चुअली उससे एक दिन पहले मैं नोवेल पढ़ रहा था रात को दो बजे, तो तभी मुझे बारिश होने की आवाज़ आती है। वांगची बस विंग को देख रहा था। विंग क्यूटली बोलता है, ये मेरी गलती नहीं थी, ये बारिश की और बाथरूम की गलती थी। वांगची विंग को कंफ्यूज लुक के साथ देखता है। विंग बोलता है, जब मैं पढ़ रहा था बोला ना बाहर बारिश हो रही थी, तो मैंने सोचा एक बार जाके देख लो कि बारिश, तो मैं पहले खिड़की से बाहर देख रहा था, लेकिन उसके बाद मेरा बारिश में नहाने का मन कर गया। उसके बाद वह अपने लोअर लिप को बाइट करता है। विंग बोलता है, उसके बाद मैं नीचे गार्डन में चला गया बारिश में नहाने। वांगची की आंखें बड़ी हो जाती हैं कि ये रात को दो बजे बारिश में नहाने गया। विंग बोलता है, मैं बस तभी आ जाता, मैं बस थोड़ा सा भीगने गया था, बहुत थोड़ा सा, लेकिन पता नहीं कैसे जियांग चेंग को पता चल गया और जियांग चेंग मुझे खींचकर अंदर ले आया और तुम्हें पता है उसने मुझे कितना डांटा और मुझे तुरंत जाकर नहाने के लिए कहा और कपड़े चेंज करने के लिए। लेकिन वांगशी मुझे तभी भूख लगने लगी क्योंकि मैंने पूरे दिन कुछ भी नहीं खाया था, मैं भूल गया था। वांगची विंग से कुछ बोलता तो नहीं है, लेकिन वह विंग को ऐसे देखता है कि आखिर विंग तुम क्या चीज़ हो। उसके बाद विंग बोलता है, जियांग चेंग मुझे डांट कर अंदर चला गया और क्योंकि मुझे भूख लग रही थी तो मैं अपने रूम में ना जाकर किचन में चला गया और किचन में जब मैंने फ्रिज खोला तो उसमें आइसक्रीम रखी थी और उसके बाद मैंने आइसक्रीम खा ली। वांगची के एक्सप्रेशन बदल रहे थे। फींग बोलता है, और उसके बाद जब मैं रूम में गया तब तक मुझे थोड़ी थोड़ी ठंड लगने लग गई थी और जब मैं बाथरूम में गया तो मेरा बैग लग पता नहीं कैसे वाटर हीटर ख़राब हो गया। मैंने बहुत ट्राई करा कि गर्म पानी आ जाए, गर्म पानी आ जाए, गर्म पानी आ जाए, बट नहीं, इतना बदतमीज़ था वो पानी, आया ही नहीं। मुझे आधा घंटा लग गया ये चेक करने में कि किसी तरह गर्म पानी आ जाए, बट नहीं आया। उसके बाद मुझे ठंडे पानी में ही नहाना पड़ा।
वांगची की आंखें और ज़्यादा नैरो हो जाती हैं। विंग अपने लोअर लिप को बाइट करता है और जब मैं अगले दिन उठा तो मेरी आंखें जब खुली तो मेरे सर में दर्द हो रहा था, मुझे उल्टी का मन हो रहा था और बॉडी काफ़ी ज़्यादा वीक हो रही थी। मुझे लगा ये ऐसे ही हो रहा होगा। जब मदर मुझे चेक करने आई तो उन्होंने देखा कि मुझे तो फीवर हो रहा है। तो बस उसी की दवाइयाँ थी, क्योंकि ऑलमोस्ट दो दिन तक तो मेरी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब रही। अब वांगची का मन करता है कि वह विंग को काफ़ी ज़्यादा डांटे, लेकिन वांगची विंग पर गुस्सा भी नहीं हो पाता, उसे आ ही नहीं रहा था, पर उसे समझ नहीं आता। वो सोचता है, विंग मैं तुम्हारा क्या ही करूँ। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये पार्ट पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल नहीं किया सब्सक्राइब तो प्लीज़ कर दीजिए। Thank you.